Parchi cricket board, not Pakistan cricket board. PCB का मतलब क्या? Parchi cricket board, Pakistan cricket board हटा देना चाहिए। pakistan का क्यों नाम बदनाम कर रहे हो? ये पर्ची वाला जो काम पहले pakistan लेवल पर होता था, लेकिन pakistan cricket board ने अब इंटरनेशनल लेवल पर ऐसा काम करना शुरू कर दिया है। आप लोगों के सामने मैं ऐसा फैक्ट रखूंगा कि वाकई ये आप लोगों को लगता है ना कि ये वाकई पर्ची वाला ही इन्होंने काम किया है। आप लोगों को पता है आईसीसी ने जो फर्स्ट डेडलाइन दी थी सब क्रिकेट बोर्ड के लिए कि अपना स्कोर का ऐलान करना फर्स्ट मई से पहले पहले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए, लेकिन pakistan ने स्कोर का ऐलान नहीं किया। फर्स्ट डेडलाइन गई तेल लेने, pakistan cricket board को इससे फर्क नहीं पड़ता। pakistan ने वही काम किया जो पर्ची वाला काम किया। pakistan ने यह काम किया कि पंद्रह नाम लिखे प्लेयर्स के एक पर्ची पर और आईसीसी को पार्सल कर दिए, और आईसीसी को यह कहा कि जो हमारे ये पर्ची वाले पंद्रह प्लेयर हैं ये आप लोगों ने मीडिया पर नहीं देने, यानी प्रेस रिलीज नहीं करनी, ना हम करेंगे ना आप लोग करना। आ, ये एक फॉर्मेलिटी थी जो आप लोगों ने कहा था कि फर्स्ट डेडलाइन से पहले पहले आप लोगों ने स्कोर का ऐलान करना है, तो हमने ये स्कोर का ऐलान कर दिया है, प्लीज़ ये मीडिया पर ना देना। आईसीसी की तरफ जो फर्स्ट डेडलाइन थी उसका ये मतलब था कि फर्स्ट मई से पहले पहले जितने भी क्रिकेट बोर्ड है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का स्कोर का ऐलान करेंगे, और जो पच्चीस मई जो आखिरी डेडलाइन है, सेकंड डेडलाइन, उससे पहले पहले आप चाहे पूरी टीम चेंज कर दो, यानी एक जस्ट फॉर्मेलिटी थी। pakistan ने इस चीज़ को सीरियसली लिया, जस्ट एक फॉर्मेलिटी बनाई, पर्ची पर नाम लिखे और आईसीसी को भेज दिए। मुझे ये नहीं समझ आती pakistan cricket के बोर्ड के पास ऐसे कौन से तुर्रम खान है जो मीडिया पर नहीं बताना चाहते। इसकी क्या वजह है कि जो मीडिया पर प्रेस रिलीज नहीं की गई कि हमारे ये पंद्रह रुकनी स्क्वाड है। सबको ये पता है इस चीज़ का, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और एक्स क्रिकेटर जितने भी हैं उन लोगों को भी पता है कि कौन से pakistan के प्लेयर्स होंगे वर्ल्ड कप के लिए। सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा करोगे ना एक या दो ऐसे प्लेयर की चेंजिंग होगी, वरना बाकी जो जितने भी प्लेयर है वो सेम ही प्लेयर होंगे। मैं आप लोगों के सामने एक्स क्रिकेटर्स की राय भी रखूंगा कि उन्होंने कौन से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए स्क्वाड पिक किया। पहले दो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में pakistan टीम का कॉन्फिडेंस आसमान को छू रहा था। एक दिन पहले ही जिस टीम के अगेंस्ट मैच होता था प्लेइंग इलेवन मीडिया पर आ जाती थी कि ये हमारी प्लेइंग इलेवन है, अगर दम है तो आकर हमारे साथ ग्राउंड में फाइट करो। लेकिन अब जो सूरत हाल है pakistan की करंट सिचुएशन जो है, हमें ये पता होता ही नहीं है टॉस से पहले कि कौन से प्लेयर खेलने वाले हैं प्लेइंग इलेवन में, हमें ये मालूम ही नहीं पड़ता। एक मैच पहले कोई और प्लेयर होता है, एक ही फैंटा लगता है pakistan टीम को और बाद में स्कोर का धर्म भरम हो जाता है। दो चेंजिंग हो रही है, पांच चेंजिंग हो रही है। अब बात यहां तक आ चुकी, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आने वाला है दो हज़ार चौबीस, फर्स्ट मई को फर्स्ट डेडलाइन थी स्क्वाड अनाउंस करने की, लेकिन हमारे पास इतना दम ही नहीं है, हमारे पास इतना टप्पड़ ही नहीं है कि हम मीडिया पर अपने प्लेयर ही बता सकें। भाई किस चीज़ का खौफ आप लोगों को, मुझे ये नहीं समझ आती। पच्चीस मई से पहले आप चेंज भी कर सकते हो, अगर कोई खिलाड़ी अनफिट है, इंजरी का शिकार है या कोई भी और भी वजह हो सकती है, तो आप कम से कम ये तो बताओ मीडिया के सामने आके, जिस तरह इंडिया ने अपने वर्ल्ड कप का अनाउंस किया स्क्वाड का, ऑस्ट्रेलिया ने कर दिया, न्यूजीलैंड ने कर दिया, England ने कर दिया, साउथ अफ्रीका ने कर दिया, बड़ी बड़ी टीमों ने कर दिया, लेकिन pakistan सबसे पीछे खड़ी हुई है। पता नहीं क्या देख रही है ये। सोर्स से इसका रीजन का पता चला कि pakistan ने स्क्वाड का ऐलान क्यों नहीं किया। इसका ब्लेम जाता है Babar Azam पे। कहना कि Babar Azam की वजह से ये स्क्वाड का ऐलान नहीं हुआ, कि Babar Azam का कहना कि हमारे चार ऐसे प्लेयर हैं जो इंजरी का शिकार है, अगर हम वर्ल्ड कप में उनका नाम शामिल करते हैं तो हमें ये पता नहीं होगा कि वो लोग फिट हैं तब तक हो सकते हैं या नहीं हो सकते। और दूसरी बड़ी बात, अगर फिट हो भी जाए इनकी परफॉर्मेंस भी वैसे हो सकती है या नहीं। सबसे पहले जिसका नाम लिया गया Mohammad Rizwan, बहुत बड़ा प्लेयर है, आप लोग भी जानते हो। दूसरा नाम लिया Haris Rauf, रन मशीन, उसको भी सोचने पर मजबूर किया जा रहा है कि आप दोबारा से वर्ल्ड कप खेल सकते हो pakistan टीम की तरफ से, आप फिट हो, pakistan को रिप्रेजेंट करो दोबारा, जैसे 2023 का ओडीआई वर्ल्ड कप था। और जो तीसरे नंबर पर नाम है, नाम भी बहुत बड़ा है उसका, Azam Khan. और चौथे नंबर पर है इमरान खान नियाजी। यानी इन चार प्लेयर की वजह से pakistan ने स्क्वाड का ऐलान कर दिया पर्ची पर लिखकर, लेकिन पाकिस्तानी अवाम को नहीं पता कि कौन से प्लेयर शामिल किए गए हैं। बासित अली पाकिस्तानी कमेंटेटर है, उसने भी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए अपनी तरफ से स्क्वाड का ऐलान किया है, लेकिन एक बहुत बड़ा नाम मिस कर दिया। पहले आप नाम देखिए, Babar Azam, Mohammad Rizwan, Saim Ayub, Fakhar Zaman, Azam Khan, Imran Khan Niazi, Shadab Khan, Imad Wasim, Abbas Afridi, Shaheen Shah Afridi, Naseem Shah, Haris Rauf, Abrar Ahmed, Usama Mir. एक जो नाम मिस किया गया वो बहुत ही बड़ा है, Mohammad Amir को वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शामिल नहीं करना चाहते, यानी उसके अंदर कोई ऐसी एबिलिटी नहीं है कि वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेल सके बतौर बासित खान। वकार यूनुस ने अपना स्कोर का ऐलान किया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए, इसमें भी Babar Azam है शामिल है, Rizwan, Usman Khan, Azam Khan, Iftikhar, Shadab Khan, Fakhar Zaman, Saim Ayub, Imad Wasim, Abrar Ahmed, Usama Mir, Afridi, Naseem Shah, Amir, Rauf. लेकिन जो नाम शामिल नहीं किया गया अब्बास अफरीदी है। सलमान बट ने भी अपनी तरफ से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का स्कोर का ऐलान किया pakistan के लिए, इसमें जो नाम बड़ा शामिल नहीं किया Abrar Ahmed, और दूसरी बड़ी बात आमिर जमाल को शामिल किया है। बाकी आप लोग नाम सेम ही देखोगे, Babar Azam, Rizwan, Saim Ayub, Fakhar Zaman, Usman Khan, Azam Khan, Iftikhar, Shadab, Imad, Usama Mir, Aamir Jamal, Shaheen Shah Afridi, Naseem Shah, Mohammad Amir, Haris Rauf. India की तरफ से अगर देखोगे तो pakistan के लिए जो प्लेयर सेलेक्ट किए गए हैं इसमें एक ही नाम है जो शामिल नहीं किया गया, वो है उसामा मीर। लगता है हर्षा बोगला ने उसकी परफॉर्मेंस देख ली थी ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 की उसामा मीर की, जब वो फुल टास्क करा रहे थे इंडिया की पिचेस पर। बाकी ऑलमोस्ट आप सेम ही नाम देखोगे इस लिस्ट में भी। Pakistan Cricket Board से ये हिम्मत नहीं हुई कि वो अपने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का स्कोर का ऐलान कर सके मीडिया के सामने। बाकी जितने भी क्रिकेटर्स हैं उन सभी ने अपनी अपनी तरफ से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का स्कोर का ऐलान किया है, आप लोगों ने लिस्ट में देख ही लिया होगा। लेकिन Pakistan Cricket Board का ये मानना है जो हमारी सीरीज Ireland के खिलाफ है और दूसरी England के खिलाफ है, इनमें से जिनकी अच्छी परफॉर्मेंस होगी उसी को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शामिल किया जाएगा। दोस्तों आप क्या सोचते हैं इस बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि जो Pakistan Cricket Board ये काम कर रहा है कि जो पहली डेडलाइन थी फर्स्ट मई की, Pakistan को चाहिए था कम से कम मीडिया के सामने नाम तो रखते, चाहे आप बाद में चेंज कर लेते उसको। आप इस बारे में क्या सोचते कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you.